दोस्तों, बैंकर भाइयों, BANKERS के ऊपर ग्रह आए हुए हैं। मैं वीडियो बनाने से पहले ये सोचता था कि कोई अच्छी न्यूज़ आ जाए और दीपावली की मुबारकबाद भी दूं और अच्छी न्यूज़ भी पास ऑन करूं, पर बजाय अच्छी न्यूज़ के बैंकिंग इंडस्ट्री में सभी के लिए बुरी खबर ही आ रही है। और आज की जो बैड न्यूज़ है वो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। तो गुस्सा नहीं मनाना है क्योंकि ऐसी है ये ज़िंदगी के अप्स एंड डाउन्स है। अच्छी न्यूज़ भी आती है, बुरी भी आती है, लेकिन बैंकिंग इंडस्ट्री में ज़्यादा बुरी न्यूज़ आ रही है, इसलिए हमारे को बुरा लगता है थोड़ा सा, लेकिन चलो ये लाइफ का एक पार्ट है। आज मैं जॉब सिक्योरिटी के बारे में जो DFS ने सर्कुलर निकाला है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का जो सर्कुलर है, और बैंकिंग के सारे एमडीज़ को, सारे चेयरमैन्स को ये लेटर निकाल दिया गया है। और उसके ऊपर 27 अक्टूबर को AIBEA ने एक सर्कुलर निकाला है, जिसको मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। उसमें ऐसा है कि बैंक की जो जॉब सिक्योरिटी है, जिसको हम बहुत सिक्योर्ड जॉब मानते थे कि लेट सिटिंग भी कर रहे हैं कोई बात नहीं, संडे को भी वर्किंग कर रहे हैं कोई बात नहीं, कंप्लेंट्स भी कस्टमर की आ रही हैं कोई बात नहीं, हमारी जॉब सिक्योर्ड है। तो ऐसे हुआ, लेकिन आज जो जॉब सिक्योरिटी के ऊपर भी हाथ डाल दिया गया है। वैसे तो हमारे जो बैंकिंग एक्ट है, ऑफिसर सर्विस रूल्स, जो बाईपार्टाइट सेटलमेंट है, सभी में प्रोविज़न है बैंक इनएफिशिएंट ऑफिसर्स के लिए, इनएफिशिएंट एम्प्लॉइज़ के ऊपर एक्शन लेने के बारे में। तो नो वर्क नो पे का जो सिद्धांत है बैंक के अंदर, नो वर्क नो पे चल रहा है। अगर बैंक एम्प्लॉई हाजिर है, अगर शाम को यह ब्रांच मैनेजर प्रूव कर देता है कि इसने काम नहीं किया है, तो भी वो सैलरी का हकदार नहीं है। ऐसा प्रोविज़न बैंकिंग इंडस्ट्री में है। इनएफिशिएंट ऑफिसर है, मान लीजिए उसके करे हुए लोन सारे ही ख़त्म हो गए हैं, ख़राब हो गए हैं, एनपीए हो गए हैं, वो डिपॉजिट लाने में सक्सेसफुल नहीं रहा, कस्टमर सर्विस में सक्सेसफुल नहीं रहा, उसकी कंप्लेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, सक्सेसफुल नहीं रहा, उसकी पंक्चुअलिटी बहुत कम है, सक्सेसफुल नहीं रहा, तो इस हालात में बैंक एक्शन लेता है, प्री मेच्योर रिटायर करता ही करता है, कंपलसरी रिटायर भी करता है। लेकिन अब जख्मों के ऊपर नमक छिड़कने वाली बात करी है डीएफएस का जो सर्कुलर है। पहले ही बैंक के अंदर प्रोविज़न है, पहले ही स्ट्रिक्ट एक्शन है, पहले ही डिसिप्लिन बहुत है, पंक्चुअलिटी बहुत है, लेट सिटिंग बहुत ज़्यादा है। और State Bank of India is notorious for late sitting. SBI की कोई भी ब्रांच है, मुझे नहीं लगता है कि नौ बजे से पहले बंद होती है। मेरी पेंशन पेइंग ब्रांच पटियाला जब रात के नौ बजे मैं गुजरता हूँ तो ब्रांच खुली होती है। एवरी टाइम जब भी मैं रात को गुजरता हूँ उसके सामने से ब्रांच की लाइट सारी जल रही होती हैं, दो तीन स्टाफ मेंबर बैठे होते हैं। तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं आती, मैं रात के नौ बजे भी काम करवा के आ जाता हूँ। तो लेकिन स्टाफ के लिए ये बहुत बुरी बात है, नौ बजे तक लेट सिटिंग होना रेगुलर, और फिर वो घर में वी वी आर चेकिंग लेके जाते हैं कि यहाँ नौ बजे भी ख़त्म नहीं हुआ, घर में जाते हैं रोटी खा के फिर वी वी आर चेकिंग कर लेते हैं, रात के साढ़े ग्यारह बारह बजे सो जाते हैं। कुछ घर जाके का अपने घर में कंप्यूटर है, बैंक की ईमेल का रिप्लाई देते हैं। कईयों के घर में ओ एल आता है तो ओ एल के ऊपर लेटर खोल के उनका रिप्लाई रात को तैयार कर लेते हैं, क्योंकि ब्रांच में टाइम नहीं मिलता है। तो ऐसा ही हालत है। तो उसके बाद ये सर्कुलर है और हमारा उधर धरना चल रहा है जंतर मंतर पर। जब धरने के बाद भी और उसको कहीं कवरेज नहीं दी गई है। हैरानी की बात है, कहीं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने, कहीं न्यूज़पेपर्स ने, किसी नेशनल न्यूज़पेपर ने उसको कवर करा हो। कहीं कोई छोटी मोटी न्यूज़ आई है तो जब रिटायरीज ने पैसे दे के पत्रकारों से लगवा ली होगी। ये हमारा मीडिया है। ऐश्वर्या राय के पाँव पर चोट लग जाए तो सारा नेशनल मीडिया दिखाता है, सारा देश पागल हो जाता है कि उसके पाँव पर चोट लग गई है। तो इधर बैंकर जंतर मंतर पर मरने के लिए तैयार बैठे हैं तो उनको कोई कवरेज नहीं देता। ये हमारे देश का मीडिया है। हमारे लीडर साहबान पार्लियामेंट के एक बार बोल देते हैं, उनको पर्चा बना के दे दे एमपी को तो वो बोल देता है, बाद में चुप कर जाते हैं। बार बार इशू को खड़ा ही नहीं करते हैं कि तीस साल से पेंशन रिवीजन नहीं हुई है, उनके बारे में ये DFS circular निकाल रहा है तो क्या हालत है इनकी। हमारे एम्प्लॉई जो काम कर रहे हैं सारा दिन yes sir yes sir yes sir करते हैं, तो उनके ऊपर कुछ, उनको बजाय कोई गिफ्ट देने के, कोई फैसिलिटी देने के, उनके ऊपर जॉब सिक्योरिटी का भी चक्कर डाल दिया। चलो मैं आज सर्कुलर पढ़ के सुनाता हूँ आपको क्या है। ये ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर का सर्कुलर है, इसमें देखिए क्या लिखा है। पहली बात तो ए आई बी ने अपने पहले पैरे में तो अपना ही राग अलापा है कि हमने ये ये किया है, तो उसमें अपने बारे में बता रहे हैं, get ready to resist and repulse, all of us are proud of that security of bank employees has been one of the Important achievement of bank employees, ये उन्होंने पहला अपना ही बहादुरी बताई है कि हमारे कारण ये ऐसा हुआ है। Recently the government of DFS Ministry of Finance has sent instruction to chairman SBI and MD CEO nationalised banks and management undertake periodical review of the performance of the employees and officers and prematurely retire those who are found to be not efficient. देखिए उनमें यह लिखा है कि दो जो एफिशिएंट नहीं है, और एफिशिएंट की क्या डेफिनेशन है? जो मैनेजमेंट की चमचागिरी करता है, कस्टमर को यस सर करता है, सारा दिन चपड़ासी का काम भी करता है, ऑफिसर्स भी काम भी करता है, कोर्ट में पेशी पर भी जाता है, तो सभी जगह पर उसकी एफिशिएंसी का डेफिनेशन कहीं नहीं लिखा हुआ। तो ये है, देखिए, the Ministry of Finance through the Department of Financial Service DFS has instructed top management of the State Bank of India. देखो मैनेजमेंट का मतलब क्या है, ये उन्होंने मैनेजमेंट को लिखा, लेकिन मैनेजमेंट का बैंक के अंदर मतलब क्या है? देखिए बात को समझिए, जो क्लर्क है, क्लरिकल है, असिस्टेंट है, जूनियर असिस्टेंट है, कस्टमर एसोसिएट है, जो भी है, उसका मैनेजमेंट ब्रांच मैनेजर है। ऑफिसर की मैनेजमेंट एजीएम है, एजीएम की मैनेजमेंट जो है वो डीजीएम है, जीएम है। तो इसका नेक्स्ट हायर अथॉरिटी जो मैनेजमेंट है, जो अगर किसी ब्रांच मैनेजर ने किसी भी असिस्टेंट के बारे में, मैसेंजर के बारे में, पीएन के बारे में कहीं कुछ लिख दिया तो वो फंस जाएगा। तो इसका मतलब मैनेजमेंट के पास पावर ज़्यादा आ गई है। तो देखिए ये कहता है SBI officer review start at the age of 50 और आफ्टर 25 इयर्स ऑफ सर्विस। 25 साल की नौकरी हो जाए या 50 साल की उम्र हो जाए तो उसका रिव्यू शुरू हो जाएगा। मान लीजिए एक आदमी ने 27 साल की उम्र में ज्वाइन किया तो 25 साल की सर्विस उसकी जब 52 की एज में हो जाएगी। अगर 25 साल की उम्र में सर्विस किया है तो 50 साल में उसका रिव्यू शुरू हो जाएगा। For officer at nationalise banks review begins at 55। Nationalise banks को थोड़ा कंसेशन दिया है कि 55 पर उसका रिव्यू शुरू हो जाएगा और 30 साल की सर्विस का हो जाएगा। तो देखिए SBI clerical and sub staff review at 58 and above. Messenger clerical staff जो है 58 पर उनका रिव्यू शुरू होगा। फॉर क्लरिकल सब स्टाफ और नेशनलाइज्ड बैंक्स का रिव्यू जो है 57 में होगा। तो देखिए उनकी एज के ऊपर लगा दिया है, ये कंडीशन भी लगाई है कि इस एज पर इस बैंक का इस एज पर करना है। अब ये देखिए ऑफिसर जो एसबीआई के हैं 50 ईयर्स और 25, जो पहले ही मैंने बोल दिया, नेशनलाइज 55, 58 ईयर ऐसा ही है। तो public interest, prematurely in public interest उनको रिटायर किया जाएगा इनएफिशिएंसी के कारण। If their performance efficiency is not to the satisfactory of the management.
मैनेजमेंट मन ब्रांच मैनेजर किसी असिस्टेंट से या किसी मैसेंजर से खुश नहीं है तो उसको प्री मेच्योरली रिटायर करवा सकता है। उसकी रिकमेंडेशन करके, तो जैसे भी रिकमेंड करेगा, उनकी एनुअल रिपोर्ट ख़राब करके, किसी भी तरह उसको ऑफिस ऑर्डर दे के, मीमो दे के उनको रिकॉर्ड ख़राब किया जा सकता है। और ये भी DFS ने लिखा है कि थ्री मंथ्स नोटिस जो है ऑफिसर्स को देना है और सब स्टाफ को टू मंथ्स नोटिस देना है। या उनको नोटिस दो या उनको पे दे के तोड़ दो। क्लरिकल स्टाफ को सिर्फ दो महीने का नोटिस चाहिए, तो दो में आज मान लीजिए कोई गलती पकड़ी गई है, इनएफिशिएंसी प्रूव हो गई है, तो दो महीने के बाद वो नौकरी पर नहीं आ सकता है। और बैंक चाहे कोई इमरजेंसी है तो टू मंथ सैलरी दे के उसको उसी दिन से निकाला जा सकता है। तो बिल्कुल ये तो लाले की नौकरी से भी खतरनाक नौकरी हो गई है। तो इसके अंदर किसी भी टाइम किसी भी आदमी को निकाला जा सकता है, इनडायरेक्टली ये बात है। Banks have been instructed to review the process of every periodical है। पीरियोडिकल कौन सा पीरियड लिखा है इन्होंने, कहीं लिखा नहीं है कितने पीरियड के बाद करना है, तो इसका पीरियोडिकल है। पीरियोडिकल का क्या मीनिंग है अभी ये बताया नहीं है। Employees reviews and number of person retired पर, हाँ देखिए अब गवर्नमेंट ने ये भी मांगा है कि हमारे को पीरियोडिकल रिपोर्ट दो कि कितने लोगों को आपने सर्विस से निकाला है, कितने लोगों को प्री मेच्योर रिटायर किया है, कितने लोगों को टर्मिनेट किया है, तो उसकी रिपोर्ट भी गवर्नमेंट के पास जानी है। तो ऐसे हालात में बैंक की जो जॉब है वो पहले ही मैट्रिमोनियल मार्केट बैंक की बहुत डाउन है, पहले ही हालत ख़राब है। कोई भी लड़का जो है लड़ बैंक की पीओ से, प्रोबेशनरी ऑफिसर से, ट्रेनिंग ऑफिसर से शादी नहीं करना चाहता है। मैंने देखा है लास्ट अल्टरनेटिव वही होता है, पहले वो ट्राई मारते रहते हैं कहीं को मिल जाए, कोई लेक्चरर मिल जाए, कोई स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉई मिल जाए, सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं मिलता तो बाद में वो चलो नहीं है कोई तो बैंक वाले से कर लो। तो अब ये हालत होगी, कोई लड़की बैंक वाले से, उनको पता रात को लेट आना है, नौ बजे आएगा, सर पकड़ के आएगा, दाढ़ी पटा के आएगा, तो इसको क्या रखना है, इसका हमारे को क्या फ़ायदा है। तो अब ये जॉब सिक्योरिटी भी उसके ऊपर आ गई है, उसकी पीरियोडिकल जाएगी, क्वार्टरली रिपोर्ट होगी या हाफ ईयरली रिपोर्ट जाएगी, तो कहीं ना कहीं वो फंसेगा ही फंसेगा। एम्प्लॉई कहीं ना कहीं गलती करता ही करता है, हज़ारों काम एक दिन में करता है तो कुछ ना कुछ गलत भी होता है। तो इनएफिशिएंसी प्रूव करना कोई मुश्किल काम नहीं है। मान लीजिए ऑफिसर ने पांच लोन करे एक महीने में, उसमें से चार डूब गए तो इनएफिशिएंट हो जाएगा। एक ऑफिसर है, एक क्लर्क है, उसकी एक साल में पांच कंप्लेंट्स आ गई हैं तो वो इनएफिशिएंट है।
उसका बिहेवियर ठीक नहीं है, कस्टमर डीलिंग ठीक नहीं है, उसकी लिप सर्विस ठीक नहीं है, ये सारा कुछ प्रूव हो जाता है। तो इतनी सी इन्फॉर्मेशन आज मैंने आपके साथ शेयर करनी थी और सभी को दीपावली की बहुत बहुत मुबारकबाद। और और भी हिंदू फेस्टिवल आए हैं, मेरे को उनके नाम याद नहीं है, उन सभी की मुबारकबाद। आज भी कोई ना कोई फेस्टिवल होगा क्योंकि फेस्टिवल सीज़न चल रहा है, तो आज भी जो भी फेस्टिवल है मेरे को नहीं पता है, उसकी भी मुबारकबाद। एक वो त्यौहार आया था पीछे जो बर्तन खरीदते हैं नए, उसके बारे में भी जो है उसकी भी मुबारकबाद। तो सभी दोस्तों मित्रों को बहुत बहुत मुबारकबाद, दीपावली की फिर से मुबारकबाद। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलोगे। Thank you very much.